नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 14 March 2023 और स्वागत है आपका Editorial डिस्कशन में। आज चार आर्टिकल्स हम डिस्कस करेंगे। हिंदू का तो देखो एक ही आर्टिकल इंपॉर्टेंट है, लेकिन अलग-अलग न्यूज़पेपर से हम दो आर्टिकल डिस्कस करेंगे, एक सिलेबस का टॉपिक। अब देखो सिलेबस के टॉपिक्स पहले हम रिवाइज करते थे, फिर से सिलेबस के टॉपिक्स को अलग-अलग आइडेंटिफाई करके हमने रिवाइज करना स्टार्ट कर दिया है। जैसे कल करप्शन एक ओवरऑल रिवाइज हो गया, आज एथिक्स का एक और टॉपिक आपका रिवाइज होगा। तो सबसे पहले हम आज एक आर्टिकल डिस्कस करेंगे Consumer Protection से संबंधित। दूसरे नंबर पे एक यूएसए का बैंक जो फेल हुआ है ना, Silicon Valley Bank, उस बैंक के फेल होने से संबंधित आर्टिकल डिस्कस करेंगे। तीसरे नंबर पे ये Data Governance से संबंधित आर्टिकल डिस्कस करेंगे हिंदू का। चौथे नंबर पे Code of Ethics and Code of Conduct से संबंधित आर्टिकल डिस्कस करेंगे। एथिक्स का आपका एक टॉपिक कवर हो जाएगा। आगे बढ़ने से पहले एक एग्जाम्पल है, एलिफेंट विस्पर्स। इस डॉक्यूमेंट्री को ना नो, वो मिला है, ऑस्कर पुरस्कार मिला है बेस्ट डॉक्यूमेंट्री के लिए। 41 मिनट की डॉक्यूमेंट्री है। इसमें होता क्या है, एक छोटा सा बेबी एलिफेंट जिसका नाम है रघु, रघु को ना मुदुमलाई टाइगर रिजर्व में और नेशनल पार्क में अडोप्ट किया जाता है एक कपल के द्वारा। ये जो कपल दिख रहा है, अब ये कपल एलिफेंट को पालता है, धीरे-धीरे जुवनाइल बनाता है। तो इस डॉक्यूमेंट्री में ना इस कपल के बीच और एलिफेंट के बीच में बॉन्ड को दिखाया गया है, कैसे एक जबरदस्त बॉन्डिंग बन जाती है एलिफेंट और इस कपल के बीच में। और बहुत ब्यूटीफुल लोकेशंस में ये जो डॉक्यूमेंट्री है वो शूट की गई है। कैसे ट्राइबल लोग जीते हैं, कैसे वो नेचर को रिस्पेक्ट करते हैं, इन्वायरमेंट को रिस्पेक्ट करते हैं, इंडिया का कल्चर, बहुत कुछ है इस डॉक्यूमेंट्री में। तो जब भी climate change, sustainable development, environment protection, ये सब आपको लिखना हो ना एथिक्स में या फिर ऐसे में, आप इस डॉक्यूमेंट्री का जिक्र जरूर कीजिएगा, क्योंकि अब इसको ऑस्कर पुरस्कार भी मिला है। समझ गए? एलिफेंट विस्पर्स एग्जाम्पल बहुत बढ़िया दे सकते हो इस डॉक्यूमेंट्री के थ्रू। अब चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल कंज्यूमर्स यानी ग्राहकों के प्रोटेक्शन से संबंधित है। आप GS Paper सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो आज की जो मॉडर्न इकोनॉमी है ना, कंज्यूमर बेस्ड है। मतलब कंज्यूमर्स सामान खरीदेंगे तभी मार्केट में डिमांड जनरेट होगी, तभी कंपनीज प्रोड्यूस करेंगी, तभी इकोनॉमी एक्सपेंड होगी। तो इस मॉडर्न इकोनॉमी में ना कंज्यूमर्स को प्रोटेक्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आज के समय में कंज्यूमर्स वल्नरेबल हैं, उसके साथ में फॉल्स इंफॉर्मेशन शेयर की जा सकती है ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा सामान खरीद सके। इस चक्कर में कंज्यूमर्स के साथ धोखा हो सकता है। जो वादे किए गए थे प्रोडक्ट खरीदने से पहले, जो इंफॉर्मेशन शो की गई थी, बाद में प्रोडक्ट खरीदने के बाद पता लगे वो फेक थी। और देखो कंज्यूमर्स को जब धोखा हो जाए तो उसका वो शिकायत कर सके और जो डिस्प्यूट होता है शॉपकीपर के साथ में उसका आसानी से रेजोल्यूशन निकले, ये सब होना जरूरी है। आज देश की इकोनॉमी वर्ल्ड की फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी है।
इस फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी में कंज्यूमर्स की प्रोटेक्शन के लिए 2019 में एक एक्ट आया। वैसे तो 1986 में एक्ट था कंज्यूमर को प्रोटेक्ट करने के लिए, लेकिन पुराना हो गया था, तो फिर से 2019 में आया Consumer Protection एक्ट। लेकिन बावजूद इसके, इस एक्ट के होने के बावजूद देखो अभी ना बहुत सारी कमियां हैं। आज दिक्कत ये है कंज्यूमर्स की बहुत सारी जो ग्रेवेंसीज है ना पेंडिंग है। मतलब आपका कोई डिस्प्यूट है किसी कंपनी के साथ, आपने लैपटॉप परचेज किया फॉर एग्जांपल एचपी का, एचपी वाले रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे हैं, आपने कंज्यूमर कोर्ट में कंप्लेंट भी डाल दी, लेकिन बावजूद इसके अपील पेंडिंग है, मतलब केस जो है पेंडिंग है, कोई समाधान नहीं निकल रहा है। इस प्रकार से ग्रेवेंसेज ना बहुत सारी पेंडिंग है। तो इन पेंडिंग ग्रेवेंसेज की वजह से ना कंज्यूमर्स को मेंटल हरासमेंट का सामना करना पड़ता है। जैसे लैपटॉप लिया वो ठीक नहीं करके दे रहे हैं तो मेंटल हरासमेंट तो हुआ ना, फाइनेंशियल लॉस होता है। आपने पचास हज़ार का लैपटॉप खरीदा, कोई काम नहीं आ रहा है तो फाइनेंशियल लॉस है, इमोशनल हार्डशिप्स का सामना करना पड़ता है। तो ना एक अर्जेंट अभी आवश्यकता है कि ना आप ऐसा सिस्टम बनाओ जिसमें कंज्यूमर्स की ग्रेवेंसेस का जल्द से जल्द समाधान हो और जो भी तौर तरीके हैं, प्रोसीजर्स हैं कंज्यूमर्स की ग्रेवेंसेस को एड्रेस करने के लिए, उसमें ढिलाई ना हो। ऐसा ना हो ग्रेवेंसेस पेंडिंग की पेंडिंग है सालों साल तक, लेकिन उनको एड्रेस नहीं किया जा रहा है, नहीं। और कुछ नए इनोवेशंस भी लाने की आवश्यकता है ताकि कंज्यूमर्स के साथ में अन्याय ना हो। अब देखो नेक्स्ट एस्पेक्ट की बारी आती है, Consumer Protection क्यों जरूरी है। Consumer Protection से देखो कंज्यूमर्स जो है यानी ग्राहक जो है वो एम्पावर्ड फील करते हैं, उनके हाथ में पावर आती है। कैसे? जब वो देखो सामान खरीदने जाएंगे तो शॉपकीपर या फिर सेलर उनके साथ में सारी इंफॉर्मेशन शेयर करेगा कि देखो प्रोडक्ट ऐसे काम करेगा, ये प्रोडक्ट के फीचर्स हैं, ये करेक्टरिस्टिक्स हैं, ये कंपोजिशन है। तो सारी इंफॉर्मेशन जब कंज्यूमर्स को मिलेगी ना तो वो क्वालिटी डिसीजन ले सकता है कि मुझे ये प्रोडक्ट खरीदना है या फिर नहीं खरीदना है। तो कंज्यूमर्स का जो अधिकार है, right to demand quality products and services, वो अधिकार कंज्यूमर्स का फुलफिल होगा। नेक्स्ट, इससे कंज्यूमर्स के साथ में फ्रॉड हो, फ्रॉड नहीं होगा, मतलब सारी इंफॉर्मेशन उसे मिल जाएगी। फॉल्स एडवर्टाइजमेंट से वो बच सकेगा, झूठी एडवर्टाइजमेंट वो नहीं फेस करेगा। मिसलीडिंग लेबलिंग, मतलब कंज्यूमर्स प्रोटेक्शन होगा तो गलत इंफॉर्मेशन वाली जो लेबलिंग होती है ना, कई बार झूठी इंफॉर्मेशन छाप दी जाती है डब्बे पे, जैसे ये ये काम करेगा ये प्रोडक्ट, या फिर खाने का प्रोडक्ट हो तो इसमें इतना प्रोटीन है, कई बार होता नहीं है। तो इस प्रकार से मिसलीडिंग लेबलिंग से कंज्यूमर बच जाएगा और प्राइस मैनिपुलेशन से भी बच जाएगा। कुछ कुछ सेलर्स तो ऐसा करते हैं कि एमआरपी मिटा देते हैं, उसके ऊपर एक नया स्लिप लगा देते हैं। फॉर एग्जांपल एमआरपी सौ रुपये का था, उसको काट के नई स्लिप लगा दी दो सौ रुपये, तीन सौ रुपये।
तो इन सब एक्टिविटीज से कंज्यूमर बच जाएगा अगर Consumer Protection होता है तो। Next, reducing health and safety risk. Consumer Protection से देखो जो हेल्थ है कंज्यूमर्स की उस पर नेगेटिव इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। अब जैसे फूड प्रोडक्ट्स को अच्छे से रेगुलेट किया जाता है, दवाई कंपनीज को अच्छे से रेगुलेट किया जाता है, मेडिकल डिवाइसेस को भी, तो इसका फ़ायदा कंज्यूमर्स को ये होता है, कंज्यूमर्स को नकली फूड प्रोडक्ट्स नहीं मिलते, नकली दवाइयाँ नहीं मिलती, नकली मेडिकल डिवाइसेस नहीं मिलते, तो इससे उनकी जो हेल्थ है ना उस पर नेगेटिव इंपैक्ट नहीं पड़ता, हेल्थ की सेफ्टी इंश्योर होती है। Next, promoting economic growth. Consumer Protection से क्या होता है, इकोनॉमिक ग्रोथ होती है, लेवल प्लेइंग फील्ड मिलता है सभी बिजनेस फर्म्स को। ऐसा नहीं कि कोई बिजनेस फर्म बेकार के हथकंडे अपना के, धोखेबाजी करके, धोखाधड़ी करके कंज्यूमर्स को ज़्यादा सामान बेचने की कोशिश कर रही है। इससे ऑनेस्टली काम करने वाली जो फर्म्स है ना उनको नुकसान होता है। लेकिन Consumer Protection से सबको लेवल प्लेइंग फील्ड मिलता है, सब इक्वली आपस में कॉम्पिटिट कर सकते हैं। सबसे लास्ट में बेसिक सी बात है, अगर Consumer Protection होता है तो कंज्यूमर्स के जो बेसिक राइट्स है ना, राइट टू बी इन्फॉर्म्ड, कि प्रोडक्ट खरीदने से पहले उसे इन्फॉर्म किया जाना जरूरी है, उसको मौका दो कि वो चूज कर सके, right to safety, right to be heard, उसकी बात सुनी जानी चाहिए। तो ये कंज्यूमर के जो अधिकार है ना वो अपहोल्ड होते हैं Consumer Protection से। लेकिन चैलेंजेस हैं, जैसे एक चैलेंज है केसेस बहुत पेंडिंग है कंज्यूमर ग्रीवेंसेस के। दूसरा lack of infrastructure, consumer forums और जो कमीशंस है वहां पे मैन पावर की कमी है, इस वजह से केस ज़्यादा पेंडिंग होते जा रहे हैं। इनएफिशिएंट ग्रीवेंस रेड्रेसल मैकेनिज्म, काफ़ी बार ऐसा भी देखने को मिलता है कि जो कंज्यूमर की ग्रीवेंस को एड्रेस करने के लिए जो मैकेनिज्म है वो काफ़ी वीक है और कंज्यूमर्स को कई बार पता भी नहीं होता कि कैसे इन मैकेनिज्म्स का इस्तेमाल करना है। ये निचला जो पॉइंट है, अवेयरनेस की कमी होती है कंज्यूमर्स में, वो अपने अधिकारों के बारे में अवेयर नहीं होते, वो ग्रीवेंस रेड्रेसल मैकेनिज्म के बारे में अवेयर नहीं होते, उन्हें यूँ लगता है कि कौन कानून के पचड़े में पड़े, इसलिए कई बार धोखा भी हो जाए तो कंज्यूमर शांत रहता है, जबकि वो अपने राइट्स के बारे में अवेयर हो तो आसानी से फिर ग्रीवेंस रेड्रेसल मैकेनिज्म का फ़ायदा उठा सकता है। लेकिन ये जो मैकेनिज्म है ना वो भी मजबूत होने चाहिए, इनएफिशिएंट नहीं होने चाहिए। Next, limited participation of business. आमतौर पे जो बिजनेसेस है ना हमारे देश में वो भी कंज्यूमर सेंट्रिक पॉलिसीज नहीं अपनाते, वो पार्टिसिपेट नहीं करते डिस्प्यूट रेजोल्यूशन मैकेनिज्म में, मतलब बहुत मुश्किल से पार्टिसिपेट करते हैं, उन्हें नोटिस भेजता रहता है कंज्यूमर फोरम, लेकिन वो देर से रिप्लाई करते हैं, हालांकि बाद में उन्हें करना पड़ता है, लेकिन स्लो रहती है बिजनेसेस की प्रोसेस।
क्या किया गया है हाल ही में, कुछ ये स्टेप्स लिए गए हैं, जैसे integrated grievance redressal mechanism portal establish किया गया है, ट्रैक की जा सके ग्रीवेंसेस को। ऑर्गेनाइजेशन ऑफ नेशनल लोक अदालत in partnership with national legal services authority, जो नेशनल लीगल सर्विसेज अथॉरिटी है ना, इसके साथ मिलके नेशनल लोक अदालत को ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। 2019 में एक्ट आया Consumer Protection एक्ट 2019। अब बारी आती है वे फॉरवर्ड की, क्या किया जाना चाहिए। सबसे पहले है कंज्यूमर्स को अवेयर करूं। कंज्यूमर अवेयर होगा तो वो अपने राइट्स डिमांड कर सकेगा। दूसरे नंबर पे प्रोडक्ट क्वालिटी स्टैंडर्ड्स, गवर्नमेंट को ना विभिन्न प्रोडक्ट्स के स्टैंडर्ड्स को स्ट्रिक्टली इस्टाब्लिश करना चाहिए और इन्फोर्स भी करवाना चाहिए। जैसे आटा बिकता है तो सरकार प्रॉपर बताए कि इस क्वालिटी का आटा बिकना चाहिए और मार्केट में इंश्योर भी करवाए कि उसी क्वालिटी का आटा बिक रहा है। समझ गए? अब इससे कंज्यूमर्स प्रोटेक्ट होंगे और नकली प्रोडक्ट मार्केट में नहीं बिकेंगे। ई कॉमर्स रेगुलेशंस, अब देखो ई कॉमर्स से तो बहुत सारा सामान बिकता है और सरकार ने रेगुलेशंस भी इंट्रोड्यूस किए हैं ई कॉमर्स कंपनीज को रेगुलेट करने के लिए। अब ये चाहिए कि ई कॉमर्स कंपनीज कस्टमर्स को एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन दे प्रोडक्ट्स के बारे में, प्राइसिंग के बारे में, डिलीवरी टाइम के बारे में। और अगर ई कॉमर्स कंपनीज के खिलाफ कंज्यूमर्स की शिकायत आती है तो उन शिकायतों को रजिस्टर करवाने के लिए प्रॉपर मैकेनिज्म होना चाहिए। Next, improving data governance. देखो कंज्यूमर्स की, कंपनीज की जो डिटेल्स है ना, केवाईसी संबंधी डिटेल्स हैं सभी पार्टीज की, जो कि बेचने में है, खरीदने में है, सबकी डिटेल्स सरकार के पास होनी चाहिए। क्योंकि इसका फायदा पता क्या होगा, कंज्यूमर कोर्ट के पास कई बार केस जाता है ना, कंज्यूमर कोर्ट ने जैसे कोई कंपनी है एचपी, एचपी <laughs> बार बार मेरे मुंह से इसलिए निकल रहा है क्योंकि लैपटॉप की दिक्कत आई थी और एचपी ने अच्छे से समाधान नहीं किया। तो कंज्यूमर्स को जब भी दिक्कत आती है ना, वो कंप्लेंट रजिस्टर करवाता है। तो कंज्यूमर कोर्ट को दिक्कत यह आती है कि एचपी के खिलाफ नोटिस फाइल किया जाए, रिस्पॉन्सिबल पर्सन कौन हो, नोडल पर्सन का काफी बार होता नहीं है। तो कंपनीज को चाहिए कि एक एक ना नोडल ऑफिसर वो अपॉइंट करें कि कंज्यूमर कोर्ट से जो भी नोटिस आएगा उसको हैंडल किया जाएगा इस नोडल ऑफिसर के द्वारा। समझ गए? तो केवाईसी होगी तो उन लोगों की डिटेल आसानी से ली जा सकती है। तो कुल मिला के देखो ये पॉइंट्स हमने डिस्कस किए Consumer Protection से संबंधित। अब चलते हैं आगे। अब देखो अगला जो आर्टिकल है ना, Silicon Valley Bank के फेलियर से संबंधित है। आप एक बार रुकिए, मैं आर्टिकल निकाल लेता हूं। ये देखिए, Silicon Valley Bank क्राइसिस से संबंधित है। आप GS Paper 3 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या हो गया, Silicon Valley Bank जो है वो बैंकरप्ट कर गया, मतलब फेल हो गया ये बैंक।
2008 में देखो जो लीमन ब्रदर्स बैंक फेल हुआ था ना, उसके बाद ये सबसे बड़ा बैंक जो है वो फेल हुआ है। क्यों फेल हुआ है मैं आपको बेसिक्स के साथ बताता हूं। देखो Silicon Valley Bank वो बैंक है जिसमें जो स्टार्टअप वाले हैं ना अपना पैसा डिपॉजिट करवाते हैं, जमा करवा के रखते हैं। अब जब कोविड नाइन्टीन आया ना 2020 में, तो यूएसए की सरकार ने ना इंटरेस्ट रेट्स काफी कम कर दिए थे। जैसे कि देखो आरबीआई जिन रेट्स पर बैंक को लोन देता है ना, इस प्रकार के इंटरेस्ट रेट्स, उसी प्रकार से यूएसए में भी जो बैंकों को जिस इंटरेस्ट पे पैसा मिलता है वो इंटरेस्ट रेट्स काफी कम हो गए थे। मतलब मार्केट में पैसा उपलब्ध था बहुत कम इंटरेस्ट पर, क्योंकि यूएसए की सरकार पैसा पंप करना चाहती थी मार्केट में कि लोगों के पास में पैसा आए, इसलिए यूएसए का सेंट्रल बैंक काफी कम इंटरेस्ट रेट पर बैंकों को लोन दे रहा था और फिर बैंक काफी इंटरेस्ट कम इंटरेस्ट रेट पर कस्टमर्स को लोन दे रहे थे। अब बैंकों का काम क्या होता है आपको पता है? बैंकों का काम होता है कि कस्टमर्स को पैसा दिया जाए लोन पे और उससे पैसा कमाया जाए। तो सिलिकॉन वैली भी, सिलिकॉन वैली जो बैंक है ना, ये भी कस्टमर्स को पैसा देती थी। इसके अलावा जो पैसा बच गया उसके ये बॉन्ड परचेज कर लेते हैं। तो ना जब कोविड चल रहा था तो उस समय क्या हुआ, पैसा आसानी से उपलब्ध था, इन्होंने भी ना बॉन्ड परचेज कर लिए, जितना लोन ये दे सकते थे कस्टमर्स को दे दिया, बाकी जो पैसा बचा था उसके इन्होंने बॉन्ड परचेज कर लिए। तो उस समय ना बॉन्ड पे भी काफी कम रिटर्न्स मिल रहे थे, समझ गए, लेकिन उन्होंने परचेज कर लिए। बॉन्ड में तो ऐसा होता है ना कि मान लीजिए सौ रुपए का बॉन्ड परचेज कर लिया और दो साल बाद या पांच साल बाद आपको एक सौ दस रुपये मिलेंगे, तो सीधा सिस्टम होता है। तो बॉन्ड पे इंटरेस्ट उस समय, बॉन्ड पे रिटर्न्स काफी कम मिल रहे थे, लेकिन Silicon Valley Bank ने फिर भी बॉन्ड्स परचेज कर लिया उस समय सिचुएशन के हिसाब से। बट हुआ क्या, धीरे धीरे कोविड नाइन्टीन की महामारी थोड़ी कम होने लगी। तो यूएसए के फेडरल बैंक ने ना, ना सिर्फ यूएसए के फेडरल बैंक ने बल्कि दुनिया भर के फेडरल बैंक्स ने ना इंटरेस्ट रेट को इंक्रीज करना स्टार्ट कर दिया। अब देखो इंटरेस्ट रेट इंक्रीज होना स्टार्ट हो गए। तो पहले क्या था, पहले इंटरेस्ट रेट जब कम थे तो स्टार्टअप में बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट हो रहा था क्योंकि आसानी से पैसा उपलब्ध था, तो स्टार्टअप में इन्वेस्टमेंट आती तो स्टार्टअप अपना पैसा जमा करके रखता Silicon Valley Bank में। बट अब सिचुएशन चेंज हो चुकी है। अब क्या हुआ है, अब हुआ यह है इंटरेस्ट रेट इंक्रीज हो चुके हैं, मार्केट में पैसा उपलब्ध नहीं है, स्टार्टअप्स को फंडिंग नहीं मिल रही है, तो इसलिए स्टार्टअप्स का जो डिपॉजिट डिपॉजिट है Silicon Valley Bank में वो कम हो रहा है। बल्कि उससे भी ज़्यादा चूंकि स्टार्टअप्स को फंडिंग नहीं मिल रही है तो अब वो Silicon Valley Bank से अपना पैसा निकलवाना स्टार्ट कर रहे हैं।
समझ गए? ऑलरेडी जो पैसा जमा था वो भी निकलवाना स्टार्ट कर रहे हैं, लेकिन Silicon Valley Bank के पास में पैसा देने के लिए है नहीं, क्योंकि उन्होंने तो इन्वेस्ट किया हुआ है एकदम से, मतलब उन्होंने बॉन्ड्स परचेज कर लिए जो कम रिटर्न्स पर थे, उन्होंने और कस्टमर्स को लोन दे दिया, बट एकदम से स्टार्टअप्स को फंडिंग मिलना बंद हो गई इंटरेस्ट रेट्स के बढ़ने की वजह से, तो उनके पास वो बैंक के पास आने लगे कि आप हमें पैसा दीजिए जो हमारा जमा है। तो Silicon Valley Bank को ऑलरेडी लॉस हो रहा था क्योंकि उन्होंने बॉन्ड महंगे परचेज कर लिए थे, बॉन्ड पर रिटर्न्स कम मिल रहे थे। तो ऐसी सिचुएशन में जब उनके पास कस्टमर्स आने लगे ना, तो उनका जो पोर्टफोलियो था, पोर्टफो-, मतलब उनकी जो इन्वेस्टमेंट थी ना, उन्होंने बेच दी और बॉन्ड यूएस ट्रेजरीज पर ना उनको 1.8 बिलियन डॉलर्स का लॉस हुआ, लॉस पर बेच दी उन्होंने, इतना ज़्यादा लॉस उनको हुआ। तो जैसे ही उनको इतना ज़्यादा लॉस हुआ, पहली तो बात देखो, एक बैंक को अपना पोर्टफोलियो बेचना पड़ रहा है और वो भी लॉस पर, तो मार्केट में उस बैंक से संबंधित सेंटिमेंट्स ना काफ़ी ज़्यादा खराब हो जाते हैं। तो ना काफ़ी इमेज खराब हो गई Silicon Valley Bank की, डर लगने लगा दूसरे कस्टमर्स को कि कहीं यार ये बैंक फेल ना हो जाए। तो इस चक्कर में ना और ज़्यादा कस्टमर्स पहुंचे Silicon Valley Bank के पास कि आप हमारा पैसा दे दीजिए, डिपॉजिट तोड़ने लगे सारे। अब बैंक तो देखो इसी उम्मीद में काम करता है ना कि सारे कस्टमर्स एक साथ नहीं आएंगे मेरे पास पैसा निकलवाने के लिए, लेकिन बड़ी संख्या में लोग आने लगे Silicon Valley Bank के पास में अपना पैसा निकलवाने के लिए, क्योंकि मूडी ने रेटिंग भी इसकी घटा दी थी बैंक की, बी डबल ए वन नेगेटिव कर दी थी रेटिंग ए थ्री से। मतलब और ज़्यादा कस्टमर्स को डर लग गया, सारे पहुंचने लगे अपना पैसा निकलवाने के लिए, लेकिन बैंक के पास पैसा नहीं है, उन्होंने तो इन्वेस्ट कर रखा है इधर उधर। तो ऐसी सिचुएशन में बैंक का शेयर भी डाउन हो गया और बैंक रन हो गया। मतलब कस्टमर्स आ गए पैसा निकलवाने के लिए, लेकिन कुछ भी करके बैंक के पास पैसा है ही नहीं देने के लिए। तो ये वो वाली सिचुएशन हो गई कि बैंक फेल हो गया। उसके बाद यूएस के जो रेगुलेटर्स हैं उन्होंने बैंक की एसेट्स को सीज कर लिया। अब इसका रिजल्ट देखो ये निकला है कि बहुत सारे जो बिजनेस ओनर्स हैं छोटे-छोटे, उनका पैसा अभी भी जमा है, लेकिन पैसा वो नहीं निकलवा पा रहे हैं। ऐसे छोटे-छोटे बिजनेस ओनर्स अपने एम्प्लॉयज़ को सैलरी नहीं दे पाएंगे कुछ दिनों के लिए। 2.5 लाख तक का जो डिपॉजिट है उस पर तो इंश्योरेंस है, लेकिन देखो उससे ज़्यादा किसी का पैसा जमा है तो उसको दिक्कत आएगी पैसा लेने में। अब होता क्या है, बैंक आपस में कनेक्टेड होते हैं। अब इस बैंक में क्राइसिस आए मान लीजिए, तो दू-, दूसरी जगहों पर भी लगेगा कि यार आज ये बैंक फेल होया, कल को हमारा भी हो सकता है। तो दूसरे बैंकों से भी कस्टमर्स का विश्वास उठने लगता है, दूसरे बैंकों से भी जो लोग हैं अपना पैसा निकलवाने लगते हैं।
और कई बार देखो, अब बहुत सारे स्टार्टअप ओनर्स का पैसा इस बैंक में जमा था, वो स्टार्टअप अब ठीक से काम नहीं कर पाएंगे, उनका पैसा भी डूबेगा। इससे इकोनॉमी पर भी असर पड़ेगा विभिन्न देशों की, खास करके यूएसए की इकोनॉमी पर। इंडिया की इकोनॉमी पर इतना असर नहीं पड़ेगा क्योंकि इंडिया के स्टार्टअप्स का पैसा बहुत ज़्यादा था नहीं Silicon Valley Bank में, लेकिन यूएसए पर पड़ेगा। यूएसए की इमेज भी खराब हुई कि बैंक डूब जाते हैं, यूएसए की जो कॉम्पिटिटिवनेस है वो भी प्रभावित होगी Silicon Valley Bank के फेल होने की वजह से। अब कोई अगर पूछ ले कि आपसे कि क्यों फेल हुआ Silicon Valley Bank, तो ये रीजंस हैं, समराइज करें तो एकदम से इंटरेस्ट रेट इंक्रीज कर दिए विभिन्न देशों के फेडरल बैंक्स ने, इस केस में यूएसए के सेंट्रल बैंक ने। दूसरा, Silicon Valley Bank ने ना बहुत सारी इन्वेस्टमेंट कर दी बॉन्ड्स में, और उस समय जब इन्वेस्टमेंट की बॉन्ड्स की जो रिटर्न्स थे बहुत ज़्यादा कम थे क्योंकि कोविड नाइन्टीन का चल, वो चल रहा था दौर। नेक्स्ट रीजन है टेक्नोलॉजी जो स्टॉक्स हैं वो काफ़ी गिरे हैं, तो उनको पैसों की जरूरत थी, वो Silicon Valley Bank के पास पहुंचे पैसा निकलवाने के लिए। Next, run on the bank. Bank run कब होता है? जब बैंक के कस्टमर्स एक ही समय में पहुंच जाएं बैंक से पैसा निकलवाने के लिए, लेकिन बैंक के पास में उतना पैसा ना हो। बैंक रन तब होता है जब पैनिक मच जाता है, डर लगता है कि बैंक फेल हो सकता है, तो सारे कस्टमर्स एक ही समय में पहुंच जाएंगे बैंक के पास में। बट बैंक इतना ज़्यादा कैश रखता नहीं है ना कि बहुत भारी संख्या में कस्टमर्स एक ही जमा में एक ही समय में पैसा निकलवाने के लिए आ गए, तो बैंक के पास देने के लिए बचेगा नहीं, वो बैंक रन हो जाएगा। नेक्स्ट है सॉफ्ट रेगुलेशन। 2018 में रेगुलेशन Silicon Valley Bank जैसे जो रीजनल बैंक्स हैं ना, इनके लिए सॉफ्ट बना दिए गए थे। ये भी एक रीजन बताया जा रहा है जिसकी वजह से बैंक फेल हुआ। अब इसके बाद बारी आती है क्या इंडिया पर असर पड़ेगा Silicon Valley Bank के फेल होने से? इसका आंसर है नो, क्योंकि देखो इंडिया के स्टार्टअप्स का पैसा नहीं है Silicon Valley Bank में, और दूसरा हमारे बैंकों का जो एनपीए है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट है, वो इंप्रूव हुआ है पहले के अपेक्षाकृत, जो बैलेंस शीट्स हैं वो सही हुई हैं। बल्कि इंडिया को फायदा हो सकता है, जैसे यूएसए में बॉन्ड परचेज करने पर कम रिटर्न्स मिल रहे हैं, तो यूएसए के जो इन्वेस्टर्स हैं ना वो इंडिया जैसी इमर्जिंग इकोनॉमीज में इन्वेस्ट कर सकते हैं, तो ये फायदा हो सकता है इंडिया को। अब लास्ट में कुछ वे फॉरवर्ड में बाकी बातें कही जाती हैं, कैसे बैंक को फेल होने से बचाया जाए, कांस्टेंट विजिल रखी जाए सेंट्रल बैंक के द्वारा, या फिर बैंक बोर्ड्स, ऑडिटर्स, रेगुलेटर्स सब बैंकों पे स्ट्रॉन्ग नज़र रखें। विभिन्न देशों के फेडरल बैंक्स के बीच में कोऑपरेशन होना चाहिए। बैंकों के जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं उनका सिलेक्शन बहुत ज़्यादा ध्यान से हो। और देखो दूसरा जो बोर्ड मेंबर्स हैं ना बैंक्स के, वो ज़्यादातर टाइम अपना गवर्नेंस इश्यूज और बिजनेस अपडेट्स पर बिताते हैं, लेकिन उनका ध्यान इस बात पर भी होना चाहिए कि कैसे कैपिटल को यूज़ किया जाए, इस पर भी वो टाइम इन्वेस्ट करें, राइटर का कहना है। अगर बैंक के अधिकारी, जो बड़े अधिकारी हैं, वो बोर्ड मेंबर्स हैं, इस पे फोकस करेंगे कैपिटल को कैसे यूज़ किया जाए, तो अच्छी जगह बैंक अपना पैसा इन्वेस्ट करेंगे। सबसे लास्ट में सेंट्रल बैंक भी बैंक की मैनेजमेंट पर ध्यान दे और जहां पे कमियां निकलती हैं वहां पे तुरंत एक्शन ले।
तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया। अगला जो आर्टिकल है वो Data Governance Regime से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। अब देखो हुआ क्या है, डिजिटलाइजेशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, आपको पता है, नॉर्मल से पॉइंट्स है। डिजिटलाइजेशन का जो कंट्रीब्यूशन है इकोनॉमिक ग्रोथ को एक्सपेंड करने में वो बहुत ज़्यादा है। अब राइटर ये कहते हैं कि जो डिजिटल स्ट्रेटजीज और Data Governance है ना, डिजिटल स्ट्रेटजीज मतलब जैसे सरकार डिजिटलाइजेशन प्रमोट कर रही है, फॉर एग्जांपल यूपीआई प्रमोट कर रही है, ये सब डिजिटल स्ट्रेटजीज हैं। डिजिटल स्ट्रेटजीज और data का गवर्नेंस ये इंक्लूसिव होना चाहिए। इंक्लूसिव होने का मतलब सबको लाभ मिले Data Governance और डिजिटल स्ट्रेटजीज से। सिक्योर होना चाहिए, ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, कंड्यूसिव टू सस्टेनेबल डेवलपमेंट होना चाहिए। समझ गए? अब राइटर का ये कहना है, देखो वैसे फिनटेक में ना डिजिटलाइजेशन काफ़ी आया है, जैसे इवन छोटे छोटे जो आइसक्रीम वाला है, सब्जी वाला है, वो भी यूपीआई का इस्तेमाल करने लगे हैं, जो देश के लिए बड़ी अचीवमेंट है। राइटर कहते हैं हेल्थ सेक्टर में और एग्रीकल्चर सेक्टर में अभी भी डिजिटलाइजेशन का इस्तेमाल काफ़ी कम है। मतलब गांव-गांव तक हेल्थ सेक्टर में और एग्रीकल्चर सेक्टर में डिजिटलाइजेशन का इस्तेमाल अभी नहीं होने वाला, नहीं होना स्टार्ट हुआ है। तो यहाँ पर सरकार को ध्यान देने की आवश्यकता है। वैसे सरकार ने data empowerment and protection architecture launch किया है कि कंज्यूमर से, कस्टमर से कंसेंट लेना जरूरी है उनका data यूज करने से पहले। इस प्रकार की चीज़ों से देखो कंज्यूमर एम्पावर फील करेंगे, लेकिन कई बार दिक्कत ये आती है इस प्रकार की कंसेंट को अगर ठीक से मैनेज ना किया गया ना तो कंज्यूमर्स का data फिर मिसयूज हो जाएगा। दूसरा, हर जगह हर सेक्टर में कंसेंट मैनेजमेंट को ठीक से इंप्लीमेंट किया जाएगा ये भी कोई जरूरी नहीं है। समझ गए? अब इसके बाद राइटर ये बोलते हैं कुछ रिस्क हैं, जिसे देखो एक तरफ रिस्क है data की सिक्योरिटी और प्राइवेसी से संबंधित, दूसरी तरफ रिस्क ये है कहीं कहीं पर infrastructure, connectivity, availability of skilled human workforce, इनका अभाव है। तो डिजिटलाइजेशन का जो फायदा है वो सबको नहीं मिल पाएगा और जो data होगा कंज्यूमर्स का उसका मिसयूज हो सकता है। जैसे हेल्थ सेक्टर का अगर data मिसयूज हो जाए, फॉर एग्जांपल कोई डायबिटीज़ का कस्टमर है, अब डायबिटीज़ वाली कंपनीज को पता लग जाए, वो बार बार कंज्यूमर को मैसेज भेजने लगेंगे व्हाट्सएप पे टेक्स्ट मैसेज की ये डायबिटीज़ की हमने नई दवाई बनाई है, ट्राई करके देखिए, ये गलत है। तो यहाँ पे data सिक्योरिटी पर ध्यान देने की आवश्यकता है। अब लास्ट में ना राइटर एक और चीज़ बोलते हैं data सोवरेनिटी से संबंधित, जैसे ये आपको बताता हूँ। data सोवरेनिटी का मतलब ये है कि किसी भी देश को ना प्रॉपर अधिकार है कि वो अपने बॉर्डर्स के अंदर data को कलेक्ट, स्टोर और यूज अपनी मर्जी से कर सकता है। मतलब जो data जनरेट हो रहा है उसके देश में, वो देश की सरकार अपनी मर्जी से उस data का इस्तेमाल करवा सकती है। देश के अंदर ही data को कलेक्ट करना, स्टोर करना, यूज करना, ये सब चीज़ें करवा सकती हैं।
अब दिक्कत पता क्या है, data सोवरेनिटी वैसे ज़रूरी है, बट अलग-अलग डिपार्टमेंट जैसे इंडिया की कॉर्पोरेट मिनिस्ट्री है, इंडिया की कंज्यूमर मिनिस्ट्री है, सबका अपना अपना data है। अब ये data अगर ना ओपनली अवेलेबल करवाया जाए ना, आप बोलोगे सारा data ओपनली अवेलेबल होगा तो दिक्कत हो जाएगी, बिल्कुल सही बात है। ये देख के कि कौन सा data शेयर करने लायक है, कौन सा data नहीं है, जो data शेयर करने लायक है ना वो पब्लिकली अवेलेबल, अवेलेबल करवाया जाए ना, तो सोच के देखिए बिजनेसमैन को कितना फायदा हो, छोटे-छोटे बिजनेसेस को जो data के आधार पर अपना बिजनेस इस्टेब्लिश करना चाहते हैं, जो अपने बिजनेस में data को यूज करना चाहते हैं, तो ये सरकार को करना चाहिए। मतलब सरकार को ना एक बैलेंस इस्टेब्लिश करना चाहिए कि data की सोवरेनिटी भी सुनिश्चित हो और data का फ्री फ्लो भी हो। मतलब जो data फ्री फ्लो होना चाहिए वो data फ्री फ्लो हो, जो data थोड़ा संभाल के रखने की आवश्यकता है, प्राइवेसी मेंटेन करने की आवश्यकता है, वो प्राइवेसी मेंटेन हो। तो ये सारी चीज़ों के बीच में ना data sovereignty, data privacy, data का फ्री फ्लो, सबके बीच में एक बैलेंस इस्टेब्लिश होना चाहिए ताकि इस प्रकार का Data Governance हो। मतलब कुछ data ऐसा होगा जिसको सरकार चाहेगी ये फ्री फ्लो होना चाहिए, जनता के पास अवेलेबल होना चाहिए, इससे इकोनॉमी को फायदा होगा। कुछ data ऐसा हो सकता है कि जो सरकार चाहे नहीं, ये पर्सनल data ये नहीं शेयर होना चाहिए, उन उस data की सरकार सुरक्षा करे। कुछ ऐसा data होना चाहिए फॉरेन कंपनीज का जो हमारे देश में स्टोर हो, उसके लिए data सोवरेनिटी सरकार सुनिश्चित करे। तो अलग-अलग तरह के data को लेकर सरकार की जो अप्रोच है ना वो अलग-अलग होनी चाहिए, ऐसा राइटर का कहना है। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया Data Governance से संबंधित। अब लास्ट में देखो अपने को जो Code of Ethics और Code of Conduct वाला जो आर्टिकल डिस्कस करना है ना वो डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले आप मुझे ये बताइए, सिविल सर्वेंट्स के लिए Code of Conduct और Code of Ethics होना क्यों जरूरी है? क्योंकि देखो सिविल सर्वेंट्स जो होते हैं वो सोसाइटी के बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शंस को परफॉर्म करते हैं, वो सोवरेन फंक्शंस को परफॉर्म करते हैं। आप एक बात बताइए, किसी जिले का एसपी सिर्फ आईपीएस हो सकता है, किसी जिले का डीएम सिर्फ आईएएस हो सकता है और कोई भी पर्सन नहीं हो सकता। तो वो सोवरेन फंक्शंस परफॉर्म करते हैं और उनके पास डिस्क्रिशनरी पावर्स काफ़ी ज़्यादा होती हैं। तो देखो जहां पर आपने बहुत ज़्यादा पावर दे दी किसी पर्सन को, लेकिन ये नहीं बताया कैसे उस पावर का इस्तेमाल करना है, तो ऐसी पावर देखो किसी को भी करप्ट कर सकती है। इवन कौटिल्य ने भी अपने ईरा में ये कहा था सिविल सर्वेंट्स के लिए Code of Conduct होना जरूरी है, और उस समय Code of Conduct था भी। अभी मॉडर्न ईरा में विभिन्न देशों ने अपने अपने देशों में सिविल सर्वेंट्स के लिए Code of Conduct को अडोप्ट किया है ताकि एक डायरेक्शन दी जा सके कैसे सिविल सर्वेंट्स को बिहेव करना है, उनको क्या करना है, उनको क्या नहीं करना है। सिविल सर्वेंट्स के लिए जो Code of Conduct है वो देखो एक्सप्लिसिट है, अभी हम डिस्कस करेंगे क्या है, कहाँ से आते हैं Code of Conduct। लेकिन देखो जजेस के लिए, एमपीज और एमएलएज के लिए या फिर दूसरे गवर्नमेंट फंक्शनरीज के लिए Code of Conduct जो है वो क्लियर नहीं है। अभी अभी हमने डिस्कस किया एमपीज और एमएलएज के लिए Code of Conduct होने चाहिए, लेकिन अभी फिलहाल क्लियर है नहीं। और डिफेंस सेक्टर में जो मिलिट्री ऑफिसर्स होते हैं या फिर मिलिट्री पर्सनल, उनके लिए तो Code of Conduct बिल्कुल ही क्लियर है, उनको क्या करना है क्या नहीं करना है, और डिसिप्लिन की जो वैल्यू है बहुत ही ज्यादा है मिलिट्री सेक्टर में। अगर बात करें जजेस की, जजेस के लिए देखो सेपरेट कंडक्ट रूल्स हैं। फॉर एग्जाम्पल जजेस इंक्वायरी एक्ट 1968 बताता है अगर किसी जज पर मिसबिहेवियर का या फिर इनकैपेसिटी का आरोप लगता है तो उसकी जांच कैसे होगी। लेजिस्लेचर और मिनिस्टर्स की बात करें कोई एक्सप्लिसिट रूल्स नहीं है। सेकंड एआरसी की जो रिपोर्ट थी वो रिकमेंड करती है कि एमपीज और एमएलएज के लिए Code of Conduct होने चाहिए। अभी फिलहाल एक्सप्लिसिट कोई Code of Conduct नहीं है एमपीज और एमएलएज के लिए। इसके अलावा दूसरे जो फंक्शनरीज हैं बाकी बचे हुए पब्लिक सर्वेंट्स, उनके लिए सेपरेट रूल्स या फिर सेपरेट लॉज हैं जो उनकी सर्विस की कंडीशंस को डिफाइन करते हैं, बट वो भी इफेक्टिव नहीं है, वो भी इनएडुकेट हैं। तो इसलिए देखो कहा यह जाता है सभी पब्लिक सर्वेंट्स के लिए इंक्लूडिंग सिविल सर्वेंट्स। शुरुआत में हमने डिस्कस किया था, आपको याद होगा, पब्लिक सर्वेंट एक बहुत बड़ी टर्म है। सिविल सर्वेंट पब्लिक सर्वेंट के अंदर आते हैं। हर एक सिविल सर्वेंट पब्लिक सर्वेंट है, बट हर एक पब्लिक सर्वेंट सिविल सर्वेंट नहीं है। तो सभी पब्लिक सर्वेंट्स के लिए मिनिमम स्टैंडर्ड होना चाहिए कंडक्ट का, यानी Code of Conduct होना चाहिए ताकि एक यूनिफॉर्मिटी मेंटेन की जा सके उनके बिहेवियर में, उनके कंडक्ट में। सिर्फ यूं नहीं बोला जा सकता कि सिविल सर्वेंट्स के लिए Code of Conduct होना चाहिए, सभी के लिए होना चाहिए, जजेस के लिए, लेजिस्लेचर्स के लिए, क्लर्क के लिए, डिफेंस सेक्टर में जो भी पर्सनल है उनके लिए, सब के लिए, जो भी पब्लिक सर्वेंट्स हैं सब के लिए। अब हम Code of Conduct को थोड़ा डिटेल से डिस्कस करते हैं। शुरुआत में डेफिनेशन तो हमने डिस्कस कर ली थी। Code of Conduct का मतलब ऐसे रूल्स जो कि अथॉरिटी के बिहेवियर को, कंडक्ट को रेगुलेट करते हैं और सिविल सर्वेंट्स को, पब्लिक सर्वेंट्स को फॉलो करना होता है इन रूल्स को। ये स्पेसिफिक डूज एंड डोंट्स होते हैं। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूं, आप ब्राइब नहीं ले सकते, आप ऑफिस में किसी को फेवर या फिर डिसफेवर नहीं कर सकते, आपको ऑब्जेक्टिवली काम करना होगा, फैक्ट्स के बेसिस पे काम करना होगा। आपका कोई डिसीजन ऐसा नहीं होना चाहिए जिससे गवर्नमेंट को नुकसान हो जाए, या फिर आप पब्लिक और प्राइवेट अफेयर्स के बीच एक डिस्टेंस मेंटेन करोगे, दोनों को अलग अलग रखोगे। आप एक मॉनेटरी वैल्यू से ज़्यादा गिफ्ट नहीं ले सकते। फॉर एग्जाम्पल अगर देखो फूल लिया जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं कि कोई सिविल सर्वेंट महंगी महंगी घड़ियों को एज ए गिफ्ट लेने लगे। सबसे लास्ट में आप ऑफिस का इस्तेमाल नहीं करोगे पर्सनल गेन के लिए। जैसे ऑफिस की गाड़ी मिलती है, उस गाड़ी का इस्तेमाल अपने पर्सनल पर्पजेज के लिए नहीं किया जाएगा। आपको यहाँ वहाँ जाना है ऑफिस के काम से नहीं, वैसे ही पर्सनल काम से, तो आप ऑफिस की गाड़ी का इस्तेमाल नहीं करोगे। तो ये कुछ डूज एंड डोंट्स हैं।
जिनको फॉलो करना होता है सिविल सर्वेंट्स को। ये तो सिर्फ देखो कुछ एग्जाम्पल्स हैं। शुरुआत में भी मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था कि सिविल सर्वेंट को अगर कोई शिकायत है तो वो हायरार्की को फॉलो करेंगे, ऐसा नहीं कि अपनी शिकायत को लेकर पब्लिक में चले जाएंगे। आपको याद होगा अभी नोएडा के जो एसपी थे उनको सस्पेंड कर दिया गया। उन्होंने आरोप लगाया था कि पोस्टिंग में एक बहुत बड़ा घोटाला चल रहा है और इसमें ये ये आईपीएस इन्वॉल्व हैं, तो उनका वो लेटर जो था वो लीक हो गया था। तो उत्तर प्रदेश की सरकार ने बोला कि हम जांच करेंगे अगर कोई ऐसा घोटाला है, बट नोएडा के एसपी ने जो किया है वो सर्विस रूल्स के अगेंस्ट है, उनका लेटर लीक नहीं होना चाहिए था, वो अपनी शिकायत को लेकर पब्लिक में नहीं जा सकते थे, वो लेटर कॉन्फिडेंशियल होना चाहिए था, तो वो Code of Conduct के अगेंस्ट था, उनको सस्पेंड कर दिया गया। इस प्रकार से देखो बहुत सारे रूल्स हैं Code of Conduct के अंदर जिनको सिविल सर्वेंट्स को फॉलो करना होता है। कहां से आती है ये Code of Conduct? ये देखो निकल के आती है हमारे संविधान में आर्टिकल 309 से लेकर 311 से। इसके अलावा civil services conduct rules 1964, central services conduct rules 1964, all India service conduct rules 2014, Indian penal code, official secrets act, prevention of corruption act. तो इन सभी एक्ट्स और इन सभी रूल्स से सिविल सर्वेंट्स के लिए Code of Conduct निकल के आता है। कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें सिविल सर्वेंट्स के लिए जो Code of Conduct है उसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं? They are enforceable. Enforceable का मतलब यह है, जैसे नोएडा के एसपी सस्पेंड हो गए, अगर कोई civil servant Code of Conduct को फॉलो नहीं करता है, वायलेशन करता है, तो उसके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। कार्रवाई कैसे हो सकती है वो भी हम डिस्कस करेंगे, लेकिन फिलहाल आप ये जान लीजिए Code of Conduct जो है वो इन्फोर्सेबल होता है, जबकि Code of Ethics enforceable नहीं होता है। Code of Conduct को डिस्कस करने के बाद हम डिस्कस करेंगे Code of Ethics, लेकिन फिलहाल Code of Conduct enforceable होता है। दूसरा पॉइंट, क्या डिसिप्लिनरी एक्शन लिया जाएगा, उसका प्रोसीजर क्या होगा, प्रोसेस क्या होगी, वो सब भी डिफाइन होता है Code of Conduct में। नेक्स्ट, Code of Conduct में देखो ऐसे पॉइंट्स होते हैं जो पॉजिटिव भी होते हैं, नेगेटिव भी होते हैं नेचर में। जैसे हमने डिस्कस किया डूज एंड डोंट्स दोनों होते हैं, मतलब ये भी बताया जाता है सिविल सर्वेंट्स को Code of Conduct में क्या आपको करना है और ये भी बताया जाता है क्या आपको नहीं करना है। समझ गए? तो Code of Conduct नेचर में पॉजिटिव नेगेटिव दोनों होता है। नेक्स्ट, Code of Conduct के अंदर जो रूल्स होते हैं उनको फॉलो करना जरूरी होता है डिसिप्लिन को मेंटेन करने के लिए। इसके अलावा good behaviour, order, honesty, integrity, इन सब चीजों को भी इंश्योर करने के लिए Code of Conduct को फॉलो करना जरूरी है। ये Code of Conduct के एग्जाम्पल्स जो हमने डिस्कस कर लिए। अब हम बात करते हैं अगर किसी सिविल सर्वेंट के द्वारा Code of Conduct को फॉलो नहीं किया जाता है मिसकंडक्ट किया जाता है तो क्या एक्शन हो सकता है, मतलब प्रोसेस क्या है, प्रोसीजर क्या है। देखो डिपार्टमेंटल इंक्वायरी हो सकती है, इसके अलावा सीबी, सीबीआई, सीआईडी, एसआईटी ये जांच कर सकते हैं कि सिविल सर्वेंट्स ने मिसकंडक्ट किया है या फिर नहीं किया है। इसके अलावा अगर कोई सिटीजन कंप्लेंट करता है तो एनएचआरसी, एनसीडब्ल्यू यानी national human rights commission, national commission for women, इनके द्वारा भी जांच की जा सकती है। लोकायुक्त और जुडिशरी ये भी जांच कर सकते हैं। एक्शन देखो दो प्रकार का लिया जा सकता है Code of Conduct के वायलेशन पर, माइनर एक्शन और मेजर एक्शन। माइनर एक्शन जैसे कि धमकाया जा सकता है, इंक्रीमेंट रोका जा सकता है, प्रमोशन रोकी जा सकती है, या फिर गवर्नमेंट को जो लॉस हुआ है उसकी रिकवरी की जा सकती है सिविल सर्वेंट से। मेजर एक्शन की बात करें, डिमोशन हो सकता है, मतलब एक रैंक नीचे किया जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल आईजी से डीआईजी बना दिया या फिर डीआईजी से एसपी बना दिया, इस प्रकार की कार्रवाई की जा सकती है। कंपल्सरी रिटायरमेंट दी जा सकती है कि भैया बस आप रिटायर हो जाइए। नेक्स्ट, रिमूव किया जा सकता है सर्विस से। अगर देखो किसी सिविल सर्वेंट को रिमूव किया जाता है तो बाद में चांस रहता है फिर से सर्विस में शामिल करने का। लेकिन चौथा पॉइंट जो है डिसमिसल, अगर किसी को एक बार सर्विस से डिसमिस किया जा सकता है, किया जाता है तो बाद में कोई चांस नहीं रहता फिर से उस अधिकारी को सर्विस में शामिल करने का। तो ये मेजर एक्शंस हैं जो लिए जा सकते हैं सिविल सर्वेंट्स के अगेंस्ट अगर वो Code of Conduct को वायलेट करते हैं। अब आपके मन में एक क्वेश्चन ये आया होगा कि हम रिटायरमेंट, कंपल्सरी रिटायरमेंट की बात कर रहे हैं या फिर इवन डिसमिसल की भी बात कर रहे हैं, तो क्या आर्टिकल 311 आड़े नहीं आता सिविल सर्वेंट्स को डिसमिस करने में? तो इसका आंसर है नो, क्योंकि देखो सुप्रीम कोर्ट का भी आदेश है कि अगर इनएफिशिएंसी के कारण किसी सिविल सर्वेंट को सर्विस से डिसमिस किया जाता है या फिर कंपल्सरी रिटायरमेंट दी जाती है तो इसका मतलब आर्टिकल 311 जो है उसका वायलेशन नहीं हो रहा है। आर्टिकल 311 हालांकि बचाता है सिविल सर्वेंट्स को, उनको सर्विस से निकालना आसान नहीं होता, बट अगर इनएफिशिएंसी के कारण निकाला जा रहा है सिविल सर्वेंट्स को तो इसके आड़े 311 आर्टिकल नहीं आता, यह सुप्रीम कोर्ट का आदेश है। इनएफिशिएंसी के कारण डिसमिस किया जा सकता है सरकार के द्वारा किसी सिविल सर्वेंट को और कंपल्सरी रिटायरमेंट भी दी जा सकती है। अभी देखो जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है इसने बहुत सारे ऑफिसर्स को कंपल्सरी रिटायरमेंट दी है, खास करके आईआरएस ऑफिसर्स को। रूल सीधा है, 15 सालों की सर्विस के बाद आपकी सर्विस का रिव्यू होगा। अगर सेटिस्फाई नहीं होती है सरकार तो ऑफिसर को वार्निंग दी जाएगी। उसके बाद 25 साल की सर्विस जब कंप्लीट होगी और फिर से अगर उस पब्लिक ऑफिसर की जो परफॉर्मेंस है वो सेटिस्फाई नहीं हो, सेटिस्फैक्ट्री नहीं है तो सर्विस को टर्मिनेट किया जा सकता है। और अभी प्रेजेंट गवर्नमेंट के द्वारा 50 से ज़्यादा सिविल सर्वेंट्स को रिटायर किया जा चुका है इस रूल्स के अकॉर्डिंग। बट देखो काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हैं, काफ़ी सारे चैलेंजेस हैं Code of Conduct को इंप्लीमेंट करने में बहुत बार ऐसा होता है civil servants code of conduct को फॉलो नहीं करते, लेकिन फिर भी उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं होती, क्योंकि इंक्वायरी जो है वो काफ़ी डिले होती है, बहुत बार दो साल से भी ज़्यादा का समय लग जाता है इंक्वायरी होने में। नेक्स्ट पॉइंट, हालांकि देखो आर्टिकल 311 जो है वो रुकावट डालता नहीं है। सरकार अगर इनएफिशिएंसी के कारण किसी पब्लिक सर्वेंट को जबरन रिटायरमेंट देती है, बट फिर भी घुमा फिरा के सिविल सर्वेंट्स जिनको जबरन रिटायरमेंट दी जाती है वो केस डाल देते हैं सुप्रीम कोर्ट में और वो केस चलता रहता है। बहुत बार केस सरकार मजबूती से लड़ती नहीं है और सिविल सर्वेंट्स जिनको कंपलसरी रिटायरमेंट दी गई है वो केस जीत जाते हैं। Next, prevention of corruption act के तहत लाइबिलिटी देखो सिविल सर्वेंट के ऊपर होती है, ये साबित करने की वो निर्दोष हैं, उन्होंने Code of Conduct का वायलेशन नहीं किया है, उन्होंने सर्विस रूल्स के विरुद्ध जाकर काम नहीं किया है। तो देखो ये जो पॉइंट है इसकी वजह से बहुत बार जो ऑनेस्ट सिविल सर्वेंट्स हैं वो उनका हैरासमेंट हो जाता है और जो करप्ट सिविल सर्वेंट्स हैं उनके खिलाफ तो कार्रवाई होती नहीं, बट इन रूल्स के कारण जो ऑनेस्ट सिविल सर्वेंट्स हैं उनका हरासमेंट होता है, वो ठीक से काम नहीं कर पाते। नेक्स्ट पॉइंट, देखो जॉइंट सेक्रेटरी और जॉइंट सेक्रेटरी से जो सीनियर लेवल के ऑफिसर्स होते हैं उनके खिलाफ कार्रवाई करने के लिए हायर अथॉरिटीज से नोट चाहिए होता है। बहुत बार नोट मिलता नहीं है, यानी अनुमति मिलती नहीं है हायर अथॉरिटीज से, और इस वजह से जॉइंट सेक्रेटरी और उनसे सीनियर लेवल के जो ऑफिसर्स हैं उनके खिलाफ कार्रवाई हो नहीं पाती। नेक्स्ट पॉइंट, आईएएस लॉबीज और जो आईपीएस लॉबीज हैं वो देखो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती हैं, उनका नेक्सस होता है पॉलिटिकल लीडर्स के साथ और दोनों मिलके करप्शन करते हैं। अब आपने देखा होगा प्रेजेंट गवर्नमेंट ने बहुत सारे आईआरएस ऑफिसर्स को रिटायरमेंट दी है। आईआरएस ऑफिसर सेंट्रल ऑफिसर होते हैं, जबकि आईएएस ऑफिसर्स को या तो रिटायरमेंट बिल्कुल नहीं दी गई है या फिर बहुत कम आईएएस ऑफिसर्स को रिटायरमेंट दी गई है। ऐसा इसलिए क्योंकि देखो आईएएस जो है वो ऑल इंडिया सर्विस है, आईएएस लॉबी और इवन आईपीएस भी जो है वो ऑल इंडिया सर्विस है। दोनों सर्विसेज की जो लॉबी है बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है और जब भी किसी आईएएस के साथ कुछ गलत होता है तो आप भी सुनते हो आईएएस एसोसिएशन ने आवाज़ उठाई, कार्रवाई करने की बात आती है, तब भी आईएएस लॉबी का, आईएएस एसोसिएशन का विरोध आप देखते हो। तो इनकी लॉबी काफ़ी स्ट्रांग है, इस वजह से सरकार कार्रवाई नहीं कर पाती। लास्ट पॉइंट, देखो बोला यह जाता है कि Code of Conduct का वायलेशन किया है किसी सिविल सर्वेंट ने, ये बियॉन्ड डाउट होना चाहिए। अब काफी बार ये बियॉन्ड डाउट प्रूव करना आसान नहीं होता, इस वजह से भी जो सिविल सर्वेंट्स हैं वो Code of Conduct के वायलेशन के बावजूद छूट जाते हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं हो पाती। तो आप एसेंस में ये कह सकते हो कि जो ये रूल्स और प्रोसीजर हैं ये देखो काफी ज्यादा रिजिड हैं, इस वजह से कार्रवाई हो नहीं पाती सिविल सर्वेंट्स के against even Code of Conduct के वायलेशन के बाद। जहां यहां पर जैसे एक आंकड़ा दिया हुआ है समझाने के लिए, अगर सीवीसी ने यानी सेंट्रल विजिलेंस कमीशन ने सौ सिविल सर्वेंट्स के खिलाफ कार्रवाई की रिकमेंडेशन दी है तो कार्रवाई होती है सिर्फ दो तीन के खिलाफ। आप इतिहास उठा के देख लीजिए, आज़ादी के बाद से अभी तक कितने सिविल सर्वेंट्स के खिलाफ कार्रवाई हुई है करप्शन के केसेस में। तो वो सारे इंस्टीट्यूशंस जिनका काम है करप्शन को रोकना, वो इफेक्टिव ढंग से अपना काम नहीं कर पाते और जो एक्ट्स और रूल्स हैं करप्शन को रोकने के लिए उनका इंप्लीमेंटेशन भी ठीक से नहीं होता। इवन देखो सेकंड एआरसी की जो रिपोर्ट है वो भी इस बात को रिकॉग्नाइज करती है कि बहुत बार जो ऑनेस्ट ऑफिसर्स हैं उनको तो हरास किया जाता है, उनको पनिशमेंट दी जाती है, जबकि जो डिसऑनेस्ट ऑफिसर्स हैं उनको प्लम पोस्टिंग दे दी जाती है। सेकंड एआरसी रिपोर्ट में ये रिकमेंडेशंस दी जाती हैं। मिनिमम स्टेप्स होने चाहिए इंक्वायरी के, मतलब जो प्रोसीजर और प्रोसेस काफ़ी ज़्यादा रिजिड है करप्शन के केसेस में सिविल सर्वेंट्स के खिलाफ जांच से संबंधित उस प्रोसेस को, उस प्रोसीजर को आसान बनाया जाए, लॉ को सिंप्लीफाई किया जाए ताकि इफेक्टिव ढंग से लॉ को इंप्लीमेंट किया जा सके। आर्टिकल 311 जो रुकावट बनता है सिविल सर्वेंट्स के खिलाफ कार्रवाई में, इस आर्टिकल को एबोलिश किया जाए। इसके अलावा सिविल सर्वेंट्स के लिए Code of Ethics भी होना चाहिए, अभी वैसे है लेकिन एक्सप्लिसिट नहीं है। और मिनिस्टर्स के लिए Code of Conduct होना चाहिए, जिसकी बात हमने डिस्कशन के शुरुआत में की थी। एथिक्स कमिश्नर होना चाहिए हर एक हाउस में, ताकि अगर एमपीज और एमएलएज ने Code of Conduct के खिलाफ जाके काम किया है तो उचित कार्रवाई की जा सके एमपीज और एमएलएज के अगेंस्ट। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं Code of Ethics की। Code of Ethics में देखो वो प्रिंसिपल्स या फिर गाइडलाइंस होती हैं जिनको सिविल सर्वेंट्स को फॉलो करना होता है। डिफरेंस हम Code of Ethics और Code of Conduct के बीच लास्ट में समझेंगे, लेकिन पहले Code of Ethics को समझ लेते हैं। जैसे देखो नोलन कमेटी ने, यूके की है नोलन कमेटी, नोलन कमेटी ने सात प्रिंसिपल्स बताए थे जिनको सिविल सर्वेंट्स को फॉलो करना जरूरी है। सबसे पहले सेल्फलेसनेस। सेल्फलेसनेस का मतलब ये है डिसीजंस लेते वक्त सिविल सर्वेंट्स पब्लिक इंटरेस्ट का ख्याल रखेंगे। दूसरा इंटीग्रिटी, ऑब्लिगेशन होगी सिविल सर्वेंट्स की सिर्फ और सिर्फ जनता के प्रति, सरकार के प्रति, किसी आउटसाइड इंडिविजुअल के प्रति कोई ऑब्लिगेशन नहीं होगी। Next objectivity, civil servants decision लेंगे सिर्फ और सिर्फ मेरिट के आधार पर। नेक्स्ट अकाउंटेबिलिटी, जो भी डिसीजन लिए जाएंगे सिविल सर्वेंट्स के द्वारा वो अलाउ करेंगे कि उन डिसीजंस की स्क्रूटनी हो सके। नेक्स्ट ओपननेस, मतलब जो भी डिसीजंस लिए जाएंगे सिविल सर्वेंट्स के द्वारा वो रीजंस देंगे हमने ये डिसीजन इसलिए लिए। नेक्स्ट ऑनेस्टी, वो पब्लिक ड्यूटीज में अपने प्राइवेट इंटरेस्ट को डिक्लेयर करेंगे। सबसे लास्ट में लीडरशिप, सिविल सर्वेंट्स इस प्रकार से बिहेव करेंगे, इस प्रकार से एक्ट करेंगे जो बाकी ऑफिशियल्स के लिए एग्जाम्पल हो, पूरे डिपार्टमेंट के लिए एग्जाम्पल हो। तो नोलन कमेटी ने कहा था सिविल सर्वेंट्स को ये सात प्रिंसिपल्स फॉलो करने चाहिए। तो ये Code of Ethics है। देखो Code of Ethics ना इन्फोर्सेबल नहीं है। आप इंटीग्रिटी को, ऑब्जेक्टिविटी को, अकाउंटेबिलिटी को, ओपननेस को, इन सब चीज़ों को आप इन्फोर्स नहीं कर सकते। मैं आपको एक सिंपल एग्जांपल देता हूं। मान लीजिए Code of Conduct ये बोलता है कि आप समय से पहले ऑफिस से नहीं जाओगे, तो सिविल सर्वेंट जो है वो समय से पहले ऑफिस नहीं जाता है, पांच बज जाती हैं, लेकिन पांच बज के तीन मिनट पर एक बुजुर्ग आदमी आता है ऑफिस में, बहुत दूर से, बहुत दूर से आता है, तीन घंटे ट्रेवल करके, और वो उसे अपना एक जरूरी काम करवाना है, वो रात को उसके पास रहने का कोई अरेंजमेंट नहीं है, और अगर वो कल को फिर से आता है तो उसका बहुत सारा पैसा खर्च होगा, वो बहुत ज़्यादा गरीब भी है, शरीर भी नहीं अलाउ करता। तो ऐसी सिचुएशन में civil servant Code of Conduct को तो फॉलो कर लेगा, क्योंकि पांच बज गई और ऑफिस में लिखा हुआ है, Code of Conduct के रूल्स में लिखा हुआ है कि आप समय से पहले ऑफिस को नहीं छोड़ सकते। ये देखो सिर्फ एक एग्जाम्पल है समझने के लिए, टेक्निकली रॉन्ग हो सकता है ये एग्जाम्पल, लेकिन आप एसेंस समझिए। तो रूल्स के अकॉर्डिंग वो सिविल सर्वेंट पांच बजे ऑफिस से जा सकता है, बट पांच बज के तीन मिनट पर वो बुजुर्ग आदमी आया है, तो Code of Ethics के अनुसार उस गरीब आदमी का काम करना, जो भी वो समस्या लेकर आया है उसको एड्रेस करना, ये ड्यूटी बनती है सिविल सर्वेंट की Code of Ethics के अकॉर्डिंग। समझ गए? मतलब Code of Ethics को आप इन्फोर्स नहीं कर सकते, ये काइंड ऑफ मोरल बिहेवियर के लिए है, और Code of Conduct जो है वो लीगल बिहेवियर के लिए है। Code of Conduct में स्पेसिफिकली बताया जाता है ये सिविल सर्वेंट्स को करना है, ये नहीं करना है, लेकिन Code of Ethics में स्पेसिफिकली कुछ नहीं बताया जाता है कि ये आपको करना है और ये आपको नहीं करना है। सिर्फ प्रिंसिपल्स की बात की जाती है। और इसी वजह से देखो Code of Ethics जो होते हैं वो सब्जेक्टिव भी होते हैं। सब्जेक्टिव इसलिए क्योंकि प्रिंसिपल्स की इंप्लीमेंटेशन अलग-अलग हो सकती है अलग-अलग सिचुएशन में, अलग-अलग सिविल सर्वेंट्स के अनुसार, जबकि Code of Conduct ऑब्जेक्टिव होते हैं। तो यहां पर देखो Code of Ethics के भी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हम जान लेते हैं। Code of Ethics डील करते हैं सिविल सर्वेंट के मोरल बिहेवियर के साथ, जबकि Code of Conduct डील करते हैं लीगल बिहेवियर के साथ। ये एक प्रकार से देखो डिजायरेबल लेवल ऑफ कंडक्ट है, मतलब Code of Ethics को कोई फॉलो नहीं भी करेगा तो कोई जरूरी नहीं कार्रवाई होगी ही उस सिविल सर्वेंट के अगेंस्ट। Code of Conduct के वायलेशन पर तो कार्रवाई होगी ही, लेकिन Code of Ethics के वायलेशन पर कार्रवाई होना जरूरी नहीं है। ये डिजायरेबल लेवल ऑफ कंडक्ट है, मतलब एक्सपेक्ट किया जाता है कि सिविल सर्वेंट्स इन प्रिंसिपल्स को फॉलो करेंगे। नेक्स्ट है deal with inner aspect of civil servant, मतलब सिविल सर्वेंट्स की जो कंसाइंस है उसको जगाया जाता है इन प्रिंसिपल्स के थ्रू, ताकि सिविल सर्वेंट्स जो हैं वो अपने कंसाइंस को ध्यान में रखते हुए एक्ट करें। यहाँ पे देखो नीचे लिखा भी हुआ है कंसाइंस, सेल्फ कमिटमेंट, रिस्पॉन्सिबिलिटी, इन सबको ध्यान में रखा जाता है Code of Ethics में। और लास्ट में है it is not enforceable, rather it is desirable and encouraged. Encourage किया जाता है सिविल सर्वेंट्स को कि आप इन प्रिंसिपल्स को फॉलो कीजिए, उनसे एक्सपेक्ट किया जाता है, सरकार चाहती है इन प्रिंसिपल्स को फॉलो किया जाए, बट ये इन्फोर्सेबल नहीं है, नहीं भी फॉलो किया जाएगा तो कोई जरूरी नहीं कार्रवाई होगी ही। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, देखो हॉस्पिटल में जाना और डीएम के द्वारा इस प्रकार से जूता रखना हॉस्पिटल के बेड के ऊपर, आप बताइए क्या ये उचित है? देखो ये बिल्कुल उचित नहीं है। किसी भी सिविल सर्वेंट से एक्सपेक्ट नहीं किया जा सकता इस प्रकार से बिहेव करना। वो बात अलग है, ये गलती हो सकती है और बाद में माफी भी मांग ली गई हो सिविल सर्वेंट के द्वारा, लेकिन कोई भी सिविल सर्वेंट इस प्रकार से बिहेव करे ये उचित नहीं है। अब ये Code of Ethics का तो उल्लंघन है क्योंकि मॉरल बिहेवियर गलत है, लेकिन कोई जरूरी नहीं कोई Code of Conduct भी वायलेट हो रहा हो, समझ गए? तो ये डिफरेंस है Code of Ethics और Code of Conduct के बीच में। अब यूपीएससी ना डिफरेंस पर काफी ज्यादा फोकस करती है, काफी सारे पॉइंट्स हमने डिस्कस कर लिए, अब डिफरेंस की बारी आती है। देखो 2014 के जो all India service conduct rules हैं, उन रूल्स में Code of Ethics के बारे में बताया गया है, मतलब एथिकल प्रिंसिपल्स को भी शामिल किया गया है all India service conduct rules 2014 में, जैसे accountability, transparency, neutrality, compassion, social justice, इन सब एथिकल प्रिंसिपल्स को all India service conduct rules 2014 में इंक्लूड किया गया है। और कुछ जो कंडक्ट, कंडक्ट ऑफ एथिक्स हैं वो वैसे इन्फोर्सेबल भी हैं, जैसे model code of conduct during elections, ये इन्फोर्सेबल भी हैं, तो ये लास्ट में लिखने के लिए है। कंपैरिजन की बात करें, Code of Conduct legal side से डील करता है, Code of Ethics moral side से डील करता है। Code of Conduct अकाउंटेबिलिटी से डील करता है, Code of Ethics रिस्पॉन्सिबिलिटी से डील करता है। डिफरेंस यहां पर क्लैरिफाई करना जरूरी है अकाउंटेबिलिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी के बीच। देखो जब सिविल सर्वेंट्स कोई एक्शन ले लेते हैं तब उनकी अकाउंटेबिलिटी फिक्स होती है, उनकी जवाबदेही फिक्स होती है कि आपने ये एक्शन क्यों लिया। और रिस्पॉन्सिबिलिटी एक्शन लेने से पहले आती है, मतलब आपको ये काम करना चाहिए, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, ये आपकी ड्यूटी बनती है। तो एक्शन से पहले, मतलब सिविल सर्वेंट कोई फंक्शन को परफॉर्म करे, इस चीज का लेना देना है रिस्पॉन्सिबिलिटी से। और एक्शन लेने के बाद ये एक्शन आपने क्यों लिया, ये मतलब होता है अकाउंटेबिलिटी का। समझ गए? मतलब एक्शन लेने के बाद आती है अकाउंटेबिलिटी, और एक्शन लेने से पहले कि आपको ये एक्शन लेना चाहिए, ये ड्यूटी आपको परफॉर्म करनी चाहिए, ये होता है रिस्पॉन्सिबिलिटी। Code of Conduct डिसीजन की लीगल क्वालिटी पर फोकस करता है और Code of Ethics डिसीजन की एथिकल क्वालिटी पर फोकस करता है। Code of Conduct external side से डील करता है और Code of Ethics जो है, जो हमने डिस्कस किया था, कंसाइंस, सेल्फ कमिटमेंट, यानी इंटरनल साइड से डील करता है। इसके अलावा Code of Conduct ऑब्जेक्टिव होता है और Code of Ethics काफी बार सब्जेक्टिव होता है, जो हमने डिस्कस किया था कि Code of Conduct में तो स्पेसिफिक डूज एंड डोंट्स होते हैं, बट Code of Ethics में प्रिंसिपल्स की बात की जा सकती है, तो उनका इंटरप्रिटेशन अलग-अलग सिचुएशन में अलग-अलग हो सकता है। Next point, Code of Conduct देखो मिनिमलिस्ट अप्रोच पर फोकस करता है और Code of Ethics maximalist approach पर फोकस करता है। याद कीजिए वो एग्जाम्पल कि पांच बजकर तीन मिनट हो गए, Code of Conduct के अनुसार सिविल सर्वेंट ऑफिस छोड़ के जा सकता है, क्योंकि मिनिमम स्टैंडर्ड जो फॉलो करना था सिविल सर्वेंट को उसने वो फॉलो कर दिया, पांच बजते ही वो ऑफिस से चला गया। लेकिन Code of Ethics maximalist approach पे फोकस करता है कि आप वेलफेयर पे फोकस कीजिए, आप जनता के हितों को ध्यान में रखते हुए काम कीजिए। नेक्स्ट, Code of Conduct को टाइम टू टाइम अपडेट करने की आवश्यकता होती है, जबकि Code of Ethics में प्रिंसिपल्स की बात होती है। प्रिंसिपल्स चेंज होने में देखो लंबा समय लग जाता है। आज से 200 साल पहले भी इंटीग्रिटी पर फोकस होता था, आज भी इंटीग्रिटी पर फोकस होता है। तो प्रिंसिपल्स तो लंबे समय तक इंटरेस्ट रहते हैं सोसाइटी में, जबकि Code of Conduct जो है वो समय-समय पर अपडेट करना पड़ता है। इस प्रकार से हमने डिटेल से Code of Ethics और Code of Conduct को समझा, तो आपका एथिक्स का एक पूरा जो टॉपिक है वो कंप्लीट हो गया है।
इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.